हेलो फ्रेंड्स दिशी सुरेश इसमेन आटोमोटिव डाइ इंजिनीरिंग आज को सेशन को जाने के पहले आप लोग कैसा है हाव आर्यू फ्रेंड्स ये कोरोना डिसीज चल रहा है दीन बार बढ़ते जा रहा है तो इसके लिए दो चीज हम हमारा ध्यान रखना है नबर बन प्रेंचिन इस बेटर दन क्यूर नबर तो एल्थी स्वेल्थ ट्रिस के लिए जितन भी प्रोसीजर हम लोग फॉल अप करना है जो डॉक्तर्स रेक्मेंड कर रहा है और गवर्मन जो गाइलें दिया है 100% without disrespect we have to follow then only we can save ourself and we can save society without spreading in the upcoming days चलिये, हाज के सिशन बेसिक्स रफ त्रिम मन पिर्स डई और इसके पहले में सबको धन्यवाद बोलूंगा मेरा जो वीडियोस देखने वाले को more than 1500 व्यूस अभी तक पहुंच है और more than 100 सब्सक्राइबर चुड़ है यह दो चीज मुझे बहुत ही मोटिवेट कर रहा है ताकि में बहुत ज्यादा वीडियो बनाऊंगा और मेरा जो नॉलेज है में शेर करते रहूंगा तो आज का सेशन मेरा पुराने वीडियो में मेरा मेने शेर किया था ट्रिम और गैंप्रिम बत वन एट शेंटेशन अट इन प्रेसंटेशन में अदग से बना हुआ थोकी रेगलर ट्रिम और पिर्स और तोड़ा सा डिफरेंसे होता है और ये अर यूनिक इन डिजाइन आस वेल अस वेल अस अनुपक्टरिंग देलास्ट मेंटिनेंस तो नेक्ट वीडियो में बनाओंगा तो अज जाएंगे दिमाग में आपको क्या आ रहा है यस ट्रिमिंग इस नथिंग बट रेमोविंग दे अन्वाइड मट्रियल तो गेट रेक्वाइड शेप यसे एक सिंपल एक्जाम्पल अगर हम गादन में देखते तो जो गादनिंग बन्दा है रेगलरली अपना जो चोटी-चोटी प्लांट को अच्छा से ट्रिम करके उस अग्जाम्पल से में शुरू कर रहे हैं आज का सेशन को ट्रिमिंग इस कटिंग आवे एक्सस मेट्रियल फंदा परिमेटर आफ पार्ट फंदा रांट शेल और फॉर्म्ड पैनल तो यह चोटा सा एक्जाम्पल यहां पर दिया है एक सिलिंडर फॉर्म विद दे लुटाहर आज पर फिरिफयर्य अव फॉर्म पर फॉर्म जान फॉर्म वह डियो थी च्रॉर्म प्रिम लुटाध्य को जान टिया ऐक्ना ही तो फॉर्म यह जाए फिल्दी मूर्म कि आए प्लिए गर गाट्ट यह स्वाट्ल काम्पन यह चोटा है हैं एक्टल निया को पुरा रिंग निकाल सकते है जब डाई साइस बढ़ रहा है और एक ही स्टोप में कटिंग करने के बाद जो स्क्राप निकल रहा है उसको हम एक साथ नहीं निकल पाएगा तो उस सिचिवेशन पे हम लोग स्क्राप कटर इंट्रोड्यूस करके उस क्राप को दो पीस और चार पीस जैसे उसको स्क्राप करके दी निकल सकते है वैसे हम डिसान करना है। तो डिषाटल क्रापीस निकल डाद इसान करना है तो घॉ शीस्था पीस कटिंग में ठीजियर। इस सीजुचे आप celui जैसे अप्टमोबाइल के लिए यह साय को ठीजियर। जैसे आप्टमोबाइल शेत्मेब्ल पैनल में को अबार बात दोल starting from part location, nut welding, cable routing, hose mounting, etc., etc. and this image shows in the panel there are multiple holes in multiple shapes and that is a major use of the piercing holes in the panels and nut shell may take both trimming and piercing they are basically used to remove the material from the panel to get the required shape and holes for various purposes here I am going to share various methods of trimming and piercing broadly used in our automotive sector number one single stage trim, number two multi stage trim, number three notch trim and fourth is part of single stage trim in the last slide be bhi bataaya to one stroke mein poora trimming complete hojaata hai to single stage trim mein mostly single stage trim possible in small panels and progressive dies and combination dies when it comes to bigger dies definitely we need to go for multi stage trim and here the small example I have shown in one stage we remove this portion and this portion and this portion and this portion as one stage and second stage we remove the corner portions so then the final product we are getting with the finish size so this is the second and third one notch notch we use many areas for mounting purpose, joining purpose and reference purpose and the last one is parting off parting off in progressive tool mainly we use to get the output product end at the parting off in bigger automotive panel dies we use to get separation of LH and RH and we remove some part of multi stage trimming process then piercing hole when we see the hole I selected with the shape of the hole in the multi methods number one circular number two oblong square and rectangle and a special keyhole and perforation so these are the different different holes which we commonly use in automotive dies and next trim and pierce die design key points this is a smooth outer bottom die I am showing and the number one important point we have to design the die with symmetric and when we design the die symmetric automatically the geometric center comes to the die center but sometimes we don't get symmetric directly matching with the geometrical center of the die due to various reasons it may be inner and outer it may have multiple cams and multiple design flexities when that situation comes the die upper die get eccentric load so it is important that we find out the geometrical center as well as center of mass of the die it has to align with the bolster center number two scrap cutters as I told in the last slide we can use multiple scrap cutters to cut the trim pieces into small small and we can remove them easily while we are designing the scrap cutter we need to follow anti-clockwise so that the scrap piece falls through in uniform way and when we go for opposite direction then definitely we will find a scrap cutter not completing the full circle and we find the scrap struck up in between number three we need to design the die with the guide pillar and heel guide and why because the trimming and piercing operation requires high accuracy as well as the heavy vibration happens during the trimming process so to withstand the vibration and to get the better alignment between top die and bottom die we should ensure this dual system of guide pillar and heel guides in case of small dies it is recommended to use the ball gauges and with the subguide pillar in the strippers to bottom die before stroking blocks serves the role of limiting the stroke it will not allow excess travel of upper trim steel and breaking the bottom cutters and damaging the cutting dies and next is scrap piece wall when we are designing the scrap flow scrap tube we should ensure that they are mounted at the right place and scraps are fall through easily and this is the piercing die button where these holes are used for water jet holes let's come to upper die in the upper die similarly the trim steel we are using segmented steels since the die size is big it is not possible to make a single steel whereas in the small dies we can use single block also with the wire cut and we can run the production scrap cutters so this is upper scrap cutter with respect to bottom die heel guide so here brass plate and brass bush has been mounted then the stripper pad in automotive dies we use the stripper pad with lesser contact to ensure part holding also happening at the required area in the small dies get 100% contact since they are holding the panel and guiding the panel in the small area with high speed here especially in the skin panel they may create additional contact and they may bring new defects into the panel so we prefer to remove most of the areas and we provide the contact only where it is necessary and pad locking pin for the pad and the piercing punch mounted inside the pad with the retainers so quick recap trim and pierce trim and pierce removes the excess material to get shape and holes type of trims single and multiple stage trim notch and parting off types of pierce circular slot keyhole and perforation what are the key factors for successful trim and pierce good quality die set robust guide system stripper quality trim steels standard retainer punch die insert and scrap cutter design with the proper flow thanks for watching friends please click the like button and don't forget to comment and subscribe next video on bedding and flange dies bye bye